हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि एक हफ्ते पहले एक नोटिस जो है जारी की गई थी उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड की तरफ से, और उसमें यह बताया गया था कि 26,300 के समथिंग जो है इसमें भर्ती होने वाली है। उसके बाद से आप सभी लोगों के जो है बहुत सारे प्रश्न जो है कमेंट में आते हैं एज को लेकर के कि एज रिलैक्सेशन मिलेगी कि नहीं मिलेगी, फॉर्म कब से भरे जाएंगे, पदों की संख्या क्या है, क्या बढ़ेगी या इतनी रहेगी। और सबसे ज्यादा जो प्रश्न पूछा गया है वो यही पूछा गया है कि फॉर्म जो है आखिर में भरे कब से जाएंगे। ठीक है, तो हम लोग आज की वीडियो में यही सब चीजों पर बात करेंगे। और आप सभी लोगों को पता है कि अगर आप लोग toppers hint के व्यूअर्स हो तो आप लोगों को परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। आप लोग अपनी परेशानी कमेंट में कर, डाल दिया करिए, हमें पता लग जाता है कि आपको क्या चीजें चाहिए और उस पर जो है पूरी छानबीन करके हम आपके लिए वीडियो लेकर आते हैं। तो देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, लेकिन चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। चलिए, तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि 7 जनवरी को जो है ये एक नोटिस जारी की गई थी जिसमें यह बताया गया था कि 26,200 पद जो हैं आरक्षी नागरिक पुलिस के और 172 जो पद हैं वो आपके फायरमैन के होंगे। यानी कि अगर हम टोटल अगर यहां पर बात करें तो 26,382 पदों पर यह भर्ती होने वाली है। इसमें इन्होंने ये चीजें बताई थी, इसके लिए मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं, लेकिन मैं एक बार थोड़ा जल्दी जल्दी देख लूं। इसमें यह बताया गया था कि 27 जनवरी तक जो है टेंडर का काम इस पर चलेगा, यानी आरक्षी नागरिक पुलिस 26,210 एवं फायरमैन के 172 पदों के सीधी भर्ती 2021 को भरे जाने के लिए ओपन टेंडर के माध्यम से सक्षम कार्यदायी संस्थाओं के दिनांक 27 जनवरी 2022 को समय 12:30 बजे अपराह्न तक अपनी निविदाएं। तो हम लोगों को निविदाओं की तो कोई आवश्यकता नहीं है, हम लोगों को मेन काम है कि किस दिन इसका विज्ञापन आएगा, किस दिन इसका फॉर्म भरा जाएगा। हम लोगों को मेन मतलब होता है फॉर्म कब आ रहा है और उसकी योग्यता क्या होने वाली है और पदों की संख्या क्या है। हमको तीन चीज सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं। तो आपको मैं बता दूं कि 26,382 पद जो हैं इसमें आएंगे। पदों की संख्या पहली चीज हो गई। योग्यता की अगर हम बात करते हैं तो योग्यता आपकी इंटरमीडिएट होनी चाहिए, यह सबसे पहली चीज आपके पास होनी चाहिए। और दूसरी चीज आपको मैं बता दूं कि एज जो है, अगर आप जनरल के कैंडिडेट हो तो 18 से 22 साल आपकी एज होनी चाहिए। अब यहां पर एक सबसे बड़ा सवाल जो है निकल कर आता है कि क्या एज रिलैक्सेशन मिलेगी, और एज रिलैक्सेशन वाला सवाल क्यों उठकर आता है मैं आपको बता दूं। आप सभी लोगों को पता होगा जब 49,568 जब वैकेंसी आई थी uttar pradesh police constable में, तो यहां पर एक साल की छूट जो है छात्रों को दी गई थी, क्योंकि ये सरकार ने बताया था कि हम हर साल भर्ती लाएंगे और हर साल भर्ती नहीं आई थी, इसलिए एक साल की छूट दी गई थी सभी छात्रों को। 41,520 पहले वैकेंसी आई थी, फिर 49,568 पदों पर वैकेंसी आई थी। तो 41,520 वाली भर्ती में नहीं छूट दी गई थी, लेकिन 49,568 वाली भर्ती में छूट दी गई थी। अब बात करते हैं कि जो ये आपकी छब्बीस पदों पर जो वैकेंसी आ रही है, क्या इसमें एज छूट दिया जाएगा? तो संभावना है कि छूट रहेगा। अगर विज्ञापन में छूट वगैरह नहीं रहता है, ट्विटर कंपेन वम्पेन हम लोग करते हैं, कुछ इसकी मांग करेंगे तो छूट मिल सकती है, कोई ऐसा नहीं कि छूट नहीं मिलेगी इस पर, ठीक है, क्योंकि एक भर्ती में छूट दे दी जा चुकी है तो आगे भी दी जा सकती है, ऐसी कोई बड़ी बात इसमें है नहीं। लेकिन अभी आप जान लीजिए कि मोटा मोटा 18 से 22 साल आपकी एज जो है वो होनी चाहिए। दूसरी बात हम आपको यहां पर बता दें, जो यहां पर जो हमारे ओबीसी और एससी एसटी वाले जो छात्र हैं, यहां पर आप देख सकते हो, सॉरी जो यहाँ पर एससी एसटी और ओबीसी वर्ग के जो छात्र हैं उनको तो पांच पांच साल की जो है वो छूट दी जाएगी, जो तकरीबन हर एक भर्ती में दी जाती है। बात यहाँ पर जनरल वालों की हो रही क्या जनरल वालों को मिलेगी, तो इतनी आसानी से छूट नहीं मिलेगी, उसके लिए हम लोग को ट्विटर कंपेन वगैरह करनी होगी। तो एक भर्ती में पहले दे चुके हैं ये एज रिलैक्सेशन, तो आगे भी जो है एज रिलैक्सेशन वो दे सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं क्या इसके लिए पुरुष और महिला दोनों लोग जो है यहाँ पर इसके लिए पात्र हैं, तो बिल्कुल पात्र हैं, पुरुष और महिला दोनों के लिए भर्ती होती है। और पदों की संख्या मैंने बता दी है। अब मेन बात आती है कि इसका फॉर्म जो है वो कब से आएगा। तो आप सभी लोगों को पता है कि सबसे ज्यादा जरूरी है इसका टेंडर। 27 जनवरी को इसका जो है टेंडर जो है सभी लोग भर देंगे अपना, कितने करोड़ का क्या है, कि उन कितने करोड़ का भर रहा है, कौन कौन इसके लिए जो है आगे आ रही, कौन कौन सी कंपनियां आ रही हैं जो इस पेपर को कंडक्ट कराएंगी, ये सारी चीजें। तो हमको करोड़ वरोड़ से नहीं मतलब है, कहने का मतलब है सत्ताईस जनवरी तक टेंडर का काम हो जाएगा। उसके बाद में टेंडर फाइनल होते होते इसमें समय लगेगा, ठीक है, यानी बीस बाईस दिन इसमें टेंडर का समय लगेगा, यानी ये मान के चलिए फरवरी आपका खत्म हो जाएगा। सत्ताईस जनवरी तक आप लोगों का टेंडर का काम होगा, पूरे फरवरी उस टेंडर पर काम चलेगा, टेंडर फाइनल हो रहा है, किसको दिया जाना है, हैंडओवर किसको करना है, ये सब काम आपका फरवरी तक कंप्लीट हो जाएगा। बात करते हैं मार्च में, और 10 मार्च को आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश में जो है विधानसभा चुनाव की वोट की काउंटिंग होनी है। 13 मार्च को जो है यहां पर शपथ ग्रहण होना है, ये भी आपको पता है। तो अब जो ये विज्ञापन है आपका वो 13 मार्च के बाद आएगा, सॉरी विज्ञापन जो है 13 मार्च के बाद आएगा। और ये बात बिल्कुल कंफर्म है कि मार्च में ही आप सभी लोगों का फॉर्म भी भरा जाने लगेगा। जब इस पर कोई और सूचना आएगी, कोई भी चीजें, भाई विज्ञापन जो है चुनाव नहीं होता तो पहले आ जाता, ठीक है, फरवरी लास्ट तक भी आ जाता, लेकिन चुनाव की वजह से अब फरवरी लास्ट में नहीं आएगा, ये बात बिल्कुल कंफर्म है। मार्च में जो है आपका अब चीजें आएंगी, क्योंकि जितने भी अधिकारी हैं अब वो विधानसभा चुनाव में व्यस्त हो चुके हैं। हालांकि जो भर्ती प्रक्रिया चलती है उस भर्ती प्रक्रिया का कोई वो नहीं होता है, लेकिन विज्ञापन इसका नया आना है, अधिकारी सारे व्यस्त हैं, तो चुनाव के पहले अब नहीं आएगा, ठीक है। तो आप मान के चलिए मार्च में आपका आ जाएगा और मार्च से अप्रैल तक आपका फॉर्म भरा जाएगा और इसका जो पेपर है वो जून के लास्ट में करा दिया जाएगा अगर सब कुछ सही रहा तो, ठीक है। इसीलिए आप सभी लोग अपनी तैयारी करिए, अभी आपके पास समय है, क्योंकि छब्बीस हजार पोस्ट हैं और आपको मैं बता दूं इसके लिए तकरीबन जो है बीस लाख उम्मीदवार इसमें फॉर्म भरेंगे। यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड की ओर से निकले टेंडर के मुताबिक कांस्टेबल के छब्बीस पदों के लिए होने वाली भर्ती परीक्षा में 20 लाख उम्मीदवार, और इतना बैठेंगे भी, इसकी उम्मीद नहीं, कंफर्म है इतने छात्र बैठेंगे। तो भाई वैकेंसी छोटी मोटी नहीं होने वाली है, बहुत बड़ी जो है भर्ती होने वाली है। तो आप सभी लोग जान लगा दीजिए। अगर कोई आपको प्रश्न है इस भर्ती से रिलेटेड, कोई भी प्रश्न अगर आप पूछना चाहते हो तो कमेंट कर दीजिए, हम आपके प्रश्न का उत्तर देने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।